नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? महाराष्ट्र में एक पॉलिटिकल क्राइसिस हमारे सामने आके खड़ी हुई है। शिवसेना के लगभग 22 MLAs एकदम से मुंबई से निकल पड़े Surat के लिए और Surat में जाके वो एक रिजॉर्ट में रुके हुए हैं और अब ऐसा कहा जा रहा है कि वो आसाम जा रहे हैं। अब बेसिकली अभी वो गुजरात में, गुजरात एक बीजेपी रूल स्टेट है और उसके बाद आसाम जा रहे हैं, आसाम भी एक बीजेपी रूल स्टेट है और अभी के लिए MLAs हैं शिवसेना के। तो क्या यहाँ पे महाराष्ट्र की जो सरकार है MVA mahavikasaghadi, इसके ऊपर कोई खतरा आ रहा है? इस पर्टिकुलर न्यूज को हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। इस न्यूज से हम ये जानेंगे कि कोalition पॉलिटिक्स में किस किस प्रकार की प्रॉब्लम आ सकती है और जो भी व्यू पॉइंट मैं यहाँ पे दे रहा हूं आपको, ये मेरा पर्सनल व्यू पॉइंट नहीं है। स्वाति चतुर्वेदी जी ने एज एन ओपिनियन ये आर्टिकल लिखा है एनडीटीवी में और ऐसा नहीं है कि ये ओपिनियन सिर्फ स्वाति चतुर्वेदी जी दे रही हैं, और भी जगहों पे ये ओपिनियन दिया गया है एनडीटीवी पे और, और अलग-अलग जगहों पे, इनफैक्ट गूगल न्यूज पे हर जगह पे ये पर्टिकुलर न्यूज डिस्कस की जा रही है। तो मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा इजी भाषा में और कम टाइम में कि एक्चुअली में हुआ क्या है। इससे पहले आपको समझना यह होगा कि जो प्रेजेंट सरकार बनी है महाराष्ट्र की, MVA सरकार, इसको आप बोलते हो mahavikasaghadi. अगर आप गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र की बात करो तो ये बाई कैमरल लेजिस्लेचर है। यहाँ पे लेजिस्लेटिव असेंबली भी है, लेजिस्लेटिव काउंसिल भी है, मतलब विधानसभा भी है और विधान परिषद भी है। और ऑब्वियस सी बात है, सरकार उस पॉलिटिकल पार्टी की बनेगी जिसके पास विधानसभा में मेजोरिटी हो। ठीक है भाई, तो 288 टोटल सीट्स हैं आपकी विधानसभा में। अभी के लिए मेजोरिटी है mahavikasaghadi के पास और mahavikasaghadi में तीन पॉलिटिकल पार्टीज आती है। एक तो आती है इंडियन नेशनल कांग्रेस, ठीक है, एक आती है आपकी शिवसेना और एक आती है नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी। यहाँ पे इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो सिग्नल है वो आपको हाथ से नजर आता है, शिवसेना का त्रिशूल से और नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी का घड़ी से। ओके, नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी के सुप्रीमो है sharadpawar साहब, इंडियन नेशनल कांग्रेस के सुप्रीमो है सोनिया गांधी जी और शिवसेना के सुप्रीमो है uddhavthackeray साहब। uddhavthackeray जी इस समय पे महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर भी हैं। और भी इस पर्टिकुलर mahavikasaghadi में पार्टीज हैं, जैसे कि समाजवादी पार्टी है, प्रहार जनशक्ति पार्टी है, कुछ इंडिपेंडेंट MLAs भी हैं। अगर हम एग्जैक्टली देखें तो टोटल कितने MLAs हैं इस समय पे mahavikasaghadi में, तो भाई 288 टोटल एमएलए की सीटें हो गई महाराष्ट्र की विधानसभा में, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में, जिसमें से 57 है शिवसेना की, 53 है नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी की, इंडियन नेशनल कांग्रेस की है 44, बहुजन विकास अघाड़ी की है 3, समाजवादी पार्टी की है 2, प्रहार जनशक्ति की 2 और Peasants and Workers Party of India की 1 और इंडिपेंडेंट 8। तो टोटल 171 मेंबर्स हैं किसके, आपके mahavikasaghadi सरकार के। बीजेपी की लगभग 106 हैं, तो बीजेपी इस समय पे अपोजिशन में है।
वैसे मैं बता दूं, सरकार जब 2019 में बनी थी ना, 2019 से पहले सरकार थी बीजेपी और शिवसेना की, मतलब शिवसेना और बीजेपी ने मिलकर सरकार बनाई थी। और 2019 से पहले जो सीएम थे वो थे देवेंद्र फडणवीस साहब, जो कि बीजेपी के थे। फिर जब 2019 में इलेक्शन हुए तब बीजेपी को पूर्ण बहुमत नहीं मिला, शिवसेना को भी पूर्ण बहुमत नहीं मिला, लेकिन देवेंद्र फडणवीस जी को एकदम से चीफ मिनिस्टर बना दिया गया। इसके बाद काफी इंटरनल लड़ाई हो गई थी और फिर बीजेपी सरकार नहीं बना पाई। तीन पॉलिटिकल पार्टीज, कांग्रेस, शिवसेना और नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी ने मिलकर सरकार बना दी और बीजेपी अपोजिशन में बैठ गई। तो ये जो सरकार बनी है अभी महाराष्ट्र के अंदर, वो है mahavikasaghadi की सरकार। अब हम आ जाते हैं प्रेजेंट क्राइसिस पे। ये मैंने आपको थोड़ा बैकग्राउंड बता दिया इस पर्टिकुलर न्यूज को समझने। कल क्या हुआ दोस्तों कि शिवसेना के एक मिनिस्टर हैं जिनका नाम है एकनाथ शिंदे। एकनाथ शिंदे 21 एमएलए के साथ सुबह डेढ़ बजे Surat के लिए निकल पड़े और एकदम से मतलब वो निकल पड़े। और अपने आप में एक बड़ी न्यूज है भाई ये, एक एमएलए का मूवमेंट होता है ना तो उसके साथ साथ पुलिस का मूवमेंट होता है। भाई MLA is a sensitive post, MLA की जान के ऊपर खतरा हो सकता है, बड़े दुश्मन होते हैं एमएलए के, पॉलिटिक्स आसान चीज नहीं है। तो जब भी एमएलए मूव करते हैं उनके साथ उनकी सिक्योरिटी मूव करती है। और यहाँ पे तो एकनाथ शिंदे जी मिनिस्टर हैं और उसके साथ साथ 21 और एमएलए, मतलब 22 MLA मूव कर रहे हैं। तो आप सोचिए कितनी पुलिस इनकी सिक्योरिटी के लिए मूव कर रही होगी। तो जब एमएलए इतनी बड़ी क्वांटिटी में मूव करेंगे तो उनके साथ उनकी पुलिस सिक्योरिटी भी जाएगी। और ये जो MLAs हैं ये जाके कहां पे कैंप कर रहे हैं? Surat में। Surat आता है गुजरात में, गुजरात एक बीजेपी रूल स्टेट है। तो यहाँ पे सबसे पहले घंटी बजी कि भाई कहीं कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है शिवसेना के अंदर, कहीं कुछ ऐसी लड़ाई सी तो नहीं हो गई है। खैर उसके बारे में बाद में बात करेंगे। अब जब इतनी बड़े तादाद में MLAs मूव हुए तो पुलिस को पता चला होगा। पुलिस किसको रिपोर्ट करती है? होम मिनिस्टर को। होम मिनिस्टर कौन है? दिलीप वालसे साहब, दिलीप वालसे पाटिल। ये नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी है और नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी के सुप्रीमो कौन है? sharadpawar साहब। sharadpawar साहब अभी कहां पे हैं? वो दिल्ली में। ये जो प्रेसिडेंट के इलेक्शन के लिए जो भी आपके लोग मोबिलाइजेशन है उसको, उसके लिए sharadpawar साहब गए हैं दिल्ली। हालांकि मैं अभी बता दूं, दो दिन पहले ही sharadpawar सर का जो नाम था वो प्रेसिडेंट के लिए नॉमिनेट हो रहा था, लेकिन उन्होंने मना कर दिया कि हमें प्रेसिडेंट नहीं बनना। तो एक mahavikasaghadi की सरकार के अंदर कुछ प्रॉब्लम आ रही है। ये किस बेसिस पे बोल रही है यहाँ पे स्वाति चतुर्वेदी? ये इस बेसिस पे बोल रही है कि भाई जब इतने ज्यादा MLAs का मूवमेंट हुआ तब होम मिनिस्टर को ऑब्वियसली बात है पता होगा, तो उस समय पे चीजों को क्यों सॉर्ट आउट नहीं किया गया, चीफ मिनिस्टर को पहले बात क्यों नहीं पता चली कि 22 MLAs इस समय पे Surat चले गए। खैर ठीक है, इन 22 MLAs के साथ uddhavthackeray जी, ऐसा बताया जा रहा है, ये न्यूज निकल के आ रही है, कंफर्म किसी ने भी नहीं बोला है यहाँ पे, अलग अलग जो न्यूज आर्टिकल्स स्वाति चतुर्वेदी जो यहाँ पे लिख रही है उसके हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। तो क्या हुआ कि ये 22 MLAs एकदम से Surat चले गए। तो शुरुआत में जो शिवसेना पार्टी के चीफ हैं uddhavthackeray जी, वो इन MLAs के साथ कांटेक्ट नहीं बना पा रहे थे। फाइनली जब कांटेक्ट बना तो ओवरऑल कुछ ऐसी डिमांड निकल के आ रही है किसकी तरफ से? एकनाथ शिंदे जी की तरफ।
कि भाई ये जो mahavikasaghadi का कोalition है इसको तोड़ो और पुराना बीजेपी के साथ जो कोalition है उसको वापस लेके आओ। 2019 से पहले बीजेपी के साथ कोalition था शिवसेना का। तो एकनाथ शिंदे, और मैं आपको बता दूं, Eknath Shinde is the chief whip, Shiv Sena के चीफ व्हिप है। व्हिप समझते हो ना आप? व्हिप का काम होता है कि on the floor of the house अगर किसी पर्टिकुलर एक्ट पे ओवरऑल वोटिंग वगैरह हो रही है तो उस पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी के MLAs या एमपीज उस एक्ट में वही व्यू पॉइंट रखें जो कि पार्टी की लीडरशिप का व्यू पॉइंट है। तो बेसिकली कल की डेट में अगर लोकसभा में किसी बिल के ऊपर वोटिंग होती है तो बीजेपी के जो व्हिप होंगे वो इंश्योर करेंगे कि बीजेपी पॉलिटिकल पार्टी का स्टांस एक हो, किसी एक पर्टिकुलर एक्ट पे पॉजिटिव वोट करना है, निगेटिव वोट करना है, ये व्हिप पहले ही बीजेपी के एमपीज को बताएगा और उसके हिसाब से वोटिंग होगी। तो व्हिप का काम होता है कि पार्टी मेंबर्स के अंदर और खासकर पार्टी के बिहाफ पे जो सिलेक्टेड MLAs एमपीज हैं उनके ऊपर कंट्रोल रखना, उनको डिसिप्लिन रखना, ये देखना कि भाई वो किस चीज पे किस क्या व्यू पॉइंट ले रहे हैं on the floor of the house. तो एकनाथ शिंदे यहाँ पे व्हिप थे और यही यहाँ पे चले गए। आप क्यों चले गए? तो ऐसा बताया जा रहा था कि इनके अंदर शायद नाराजगी थी। नाराजगी किसके प्रति? जो कि uddhavthackeray साहब संजय राउत को ज्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं। अब ये इंटरनल पॉलिटिकल आप कह लो प्रॉब्लम्स है, इसके बारे में कोई क्लैरिटी से कह नहीं सकता, जो न्यूज़पेपर मीडिया में आ रहा है वो मैं बोल रहा हूं। ओवरऑल इस mahavikasaghadi की सरकार में प्रॉब्लम्स आ रही हैं, ये एक और तरीके से पता चला था कि अभी देखिए तो राज्यसभा के इलेक्शंस हुए, तभी राज्यसभा के इलेक्शंस में कांग्रेस और नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी, ये दोनों ही पॉलिटिकल पार्टीज एक set of candidates in Rajya Sabha पे मतलब तैयार नहीं हो पाए और उसके चलते एक सीट राज्यसभा की एक्स्ट्रा चली गई बीजेपी के पास। फिर अभी रिसेंटली महाराष्ट्र में स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल के भी इलेक्शंस हुए थे और वहां पे कुछ शिवसेना के मेंबर्स ने तो बीजेपी के लिए वोट कर दिया, ऐसा सुनने में आया था, और उसके बाद ये क्राइसिस हो गई। हालांकि मैं बता दूं कि किसी भी पर्टिकुलर लीडर ने अब तक ये नहीं बोला है कि वो mahavikasaghadi को सपोर्ट नहीं करते, सबने mahavikasaghadi के प्रति अपना सपोर्ट दिखाया है, चाहे वो sharadpawar हो, uddhavthackeray साहब तो चीफ मिनिस्टर इस समय पे, चाहे वो कांग्रेस पार्टी हो। बट डेफिनेटली ये जो 22 MLAs एकदम से उठ के गुजरात चले गए हैं और अब न्यूज रिपोर्ट्स बोल रही हैं कि वो आसाम जा रहे हैं, इससे कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि शायद सरकार गिर सकती है, शायद गिर सकती है, अभी तक गिरी नहीं है। इन 22 MLAs की क्या रिक्वायरमेंट है इसके बारे में धीरे-धीरे आगे पता चलेगा। तो इससे पता चलेगा कोalition की सरकार को चलाना दोस्तों कितना मुश्किल होता है, इंटरनल पॉलिटिकल स्क्वबल्स कभी-कभी कितनी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं, पॉलिटिक्स किस प्रकार से काम करती है। अभी देखिए राज्यसभा के मेंबर्स को लेके और ओवरऑल स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल्स के मेंबर्स को लेके भी सामंजस्य नहीं बन पा रहा। तो जब बहुत ज्यादा कोalition की पॉलिटिकल पार्टी साथ में आ जाती है तो इस प्रकार की प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। तो ये जो पॉलिटिकल क्राइसिस थी, मेरा छोटा सा आप कह लो एक कोशिश थी आपको ये पॉलिटिकल क्राइसिस समझाने की। अच्छा, एक और इल्जाम यहाँ पे लगाया जा रहा है, हालांकि ये बहुत बड़ा इल्जाम है, स्वाति चतुर्वेदी जी ही यहाँ पे लिख रही हैं और भी कुछ जगहों पे लिखा हुआ है कि भाई जो पूर्व चीफ मिनिस्टर रहे हैं महाराष्ट्र के देवेंद्र फडणवीस जी, इन्होंने जो यूनियन मिनिस्टर नारायण राणे, इनके साथ मिलकर ओवरऑल मोबिलाइज किया है एमएलएज को। मतलब ओवरऑल कहीं ना कहीं इन एमएलएज के अंदर शिवसेना की लीडरशिप के अगेंस्ट प्रॉब्लम थी और इसको यहाँ पे यूटिलाइज किया है बीजेपी ने। इस प्रकार की भी बातें यहाँ पे निकल के आ रही है। एक प्रकार का ऑपरेशन कमल चलाया जा रहा है। तो अब देखिए, ये पॉलिटिक्स तो यहाँ पे होती रहेगी। एक पॉलिटिकल क्राइसिस है महाराष्ट्र की और ओवरऑल जो पार्टी लीडरशिप है शिवसेना की, ये इसको सॉर्ट आउट करने की कोशिश करेंगे। मेरा ऑब्जेक्टिव था आपको इस न्यूज को प्रॉपर तरीके से समझाना। कोalition पॉलिटिक्स के बारे में आपको पता चला होगा, विप का यहाँ पे क्या काम होता है इसके बारे में आपको पता चला होगा। ओवरऑल इस प्रकार की न्यूज एग्जाम्स पर्सपेक्टिव से ऐसे भी काम आ सकती है कि भाई मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल के इलेक्शंस में कौन कौन से लोग कितना वोट देते हैं। चलो आप नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ, जब मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल के इलेक्शंस होते हैं तो कितने वोट आपके लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर्स देते हैं, कितने वोट सेकेंडरी स्कूल्स के टीचर्स करते हैं। ओवरऑल वो जो परसेंटेज है ना कि भाई हाँ भाई इतने पर, इतने परसेंट मेंबर्स को ये चुनेंगे, इतने परसेंट मेंबर्स को ये चुनेंगे मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली में, उसके बारे में नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। Thank you for watching friends. Video को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिएगा। आई होप आपको काफी कुछ यहाँ पे सीखने को मिला। Have a great day friends, good bye. ध्यान रखिए अपना और पढ़ते लिखते रहिए। और कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन अगर इस न्यूज के बारे में आपके सामने तो वो भी नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं।